Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, how are you all? I hope you all are doing well. So आज का जो वीडियो है कुछ प्रिपरेशन से रिलेटेड ही मैं बात करने वाली हूँ इस वीडियो में। जो मेरे sources हैं एंड प्रिपरेशन मेथड्स हैं वो मैं आपको बताऊँगी। तो ये है मेरा स्टडी सेटअप, ज़्यादातर मैं यहीं बैठ के पढ़ती हूँ। तो अभी मैं स्टार्ट करने वाली हूँ मेंस का मॉक। तो वैसे तो आरआरबी का नोटिफिकेशन आ चुका है, ज़्यादा कुछ टाइम बचा नहीं है, बट मैं मेंस का ही ज़्यादा पढ़ रही हूँ। प्री की बस क्या करती हूँ, थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर लेती हूँ, क्योंकि अभी छः जुलाई को मेरा मेंस का पेपर है N I C L A O का, तो उस वजह से भी ज़्यादा फोकस मेंस पे ही है। तो मेंस की प्रिपरेशन के बारे में ही आप सबको मैं बताऊंगी कि मैं कैसे कर रही हूँ। तो अभी जो मैं मॉक दे रही हूँ वो मैं टेस्ट बुक से दे रही हूँ। तो टेस्ट बुक पे काफ़ी कम अमाउंट में आपको पास प्रो मिल जाता है एंड कंटेंट भी बहुत बेस्ट मिलता है। क्वेश्चंस का लेवल की अगर बात करें तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है एंड अभी इनकी सेल भी चल रही है जिसमें आपको pass pro four double six rupees में मिल रहा है। And also you can get extra twelve percent off after applying my code DA10 और you can go through the link given in description box और कमेंट सेक्शन। तो ये N I C L A O के मॉक हैं, मेंस के मॉक हैं जो मैंने लगाए थे। जी ए की वजह से स्कोर थोड़ा कम हो रखा है क्योंकि जी ए इसमें पुरानी दे रखी है because exam delay हो गया है, आ, जो कि अप्रैल में होना था और अभी जुलाई में हो रहा है, तो उस वजह से जी के जो है वो पुराने वाली है। बट ठीक है, आ, इनका जो मतलब लेवल है क्वेश्चंस का मैं देख रही हूँ कि काफ़ी रेलेवेंट है, अच्छा कंटेंट इन्होंने दे रखा है। आरआरबी मेंस का मैंने अभी तक लगाया नहीं है, जब भी मैं लगाऊंगी आपके साथ स्कोर शेयर कर दूंगी। तो अभी मैं प्रिपरेशन का अगर बताऊं तो ज़्यादातर मॉक टेस्ट से ही प्रैक्टिस कर रही हूँ। काफ़ी टाइम से वीडियो बहुत कम कर दी है मैंने, ज़्यादातर मेरी जो प्रैक्टिस रहती है वो मेंस के मॉक से रहती है। बट यहाँ एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप शुरू कर रहे हो या फिर कुछ ही टाइम हुआ है आपको मेंस का करते हुए, तो आप दोनों चीज़ें करो। जैसे एक वीक में दो मॉक दे सकते हो, उनके क्वेश्चंस करो एंड साथ में वीडियो से प्रैक्टिस करो, क्योंकि वीडियो से आपको क्वेश्चंस को करने का तरीका समझ में आएगा कि किस तरह से क्वेश्चंस को करना होता है। एंड मॉक से आपको अप्रोच समझ में आएगी कि किस क्वेश्चन को करना है, किसको नहीं करना, किस तरह से पेपर को कंप्लीट गो थ्रू करना है, ईजी क्वेश्चंस को कैसे चूज़ करना है एंड किस तरह से क्वेश्चन में फंसना नहीं है। क्योंकि बहुत बार लैक ऑफ प्रैक्टिस की वजह से क्या होता है कि हम गलत क्वेश्चंस को पिक कर लेते हैं, वहाँ पे हमारा टाइम वेस्ट हो जाता है। उसके बाद जब हम आगे जाते हैं तो हमें समझ में आता है कि वहाँ तो हमने ऐसे ही टाइम वेस्ट कर दिया, जो ईजी क्वेश्चंस थे वो रह गए हमारे। जो क्वेश्चन, जो मॉक टेस्ट देते टाइम एक फ्लेक्सिबिलिटी हमें अपने अंदर रखनी होती है क्वेश्चंस को चूज़ करने की, वो आपको मॉक टेस्ट से ही समझ में आएगी जब आप बहुत सारे मॉक टेस्ट दे दोगे। एंड दूसरा क्या होगा, मॉक टेस्ट से आपका क्वेश्चंस का जो प्रॉब्लम रहता है कि हम मेंस के क्वेश्चन कहाँ से करें या फिर हमारे पास इतने क्वेश्चन नहीं है या फिर रेलेवेंट क्वेश्चन नहीं है, तो वो सब भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। क्योंकि अगर आप मॉक टेस्ट देते हो तो एक सेक्शन में आपको फोर्टी से फिफ्टी क्वेश्चन मिल जाते हैं अकॉर्डिंग टू डिफरेंट एग्जाम्स, क्योंकि किसी में फोर्टी होते हैं किसी में फिफ्टी होते हैं। तो वहाँ से इतने सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जिनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हो, तो ये भी टेंशन खत्म हो जाएगी। सो ओके गाइस, बहुत जल्दी आपके साथ फुल रूटीन वीडियो मैं शेयर करूंगी। थोड़ा सा टाइम कम रहता है क्योंकि आप समझ सकते हो कि प्रैक्टिस करनी रहती है। सो ओके, प्रिपरेशन करते रहिए। कोई डाउट हो अगर आपको तो आप कमेंट में पूछ सकते हो या फिर Telegram ग्रुप में भी आप पूछ सकते हो। So okay guys, take care, bye.